नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar में इन दिनों जमीन सर्वेक्षण का काम चल रहा है और जमीन सर्वेक्षण के दौरान अलग-अलग किस्म की जो कई प्रकार की चिंताएं हैं वह रैयतों को आ रही हैं, यानी कि जमीन मालिकों को आ रही है। तो ऐसे में एक बड़ी चिंता यह भी है कि bihar में बड़े स्तर पर वैसे जमीन जो कि गैरमजरुआ आम और खास के रूप में जाने जाते हैं या फिर ऐसे जमीन जो भूदान की जमीन है उसका सर्वे में क्या होगा, क्योंकि पिछले दिनों गैरमजरुआ आम और खास सहित भूदान में मिली जमीनों को लेकर के bihar सरकार ने अलग-अलग किस्म की बातें की थी, लेकिन अब गैरमजरुआ आम और खास सहित भूदान जमीनों को लेकर के एक बड़ा निर्णय लिया गया है और इस निर्णय के तहत सभी जिलाधिकारियों से बंदोबस्ती, कैसरे हिंद और अधिग्रहित जमीन का ब्यौरा मांगा गया है। तो यहाँ हम आपको बताते हैं कि सबसे पहले कि bihar में गैरमजरुआ आम और खास जमीन को लेकर नीतीश सरकार ने क्या निर्णय लिया है। तो सबसे पहले हम आपको बताएं कि bihar में जो जमीनें हैं उनको कुल छह श्रेणियों में बांटा गया है। अंचल कार्यालय को छह प्रकार की भूमि की जानकारी देनी है। इसमें पहला है गैर मजरुआ आम, दूसरा है गैर मजरुआ मालिक, उसके बाद कैसरे हिंद की सूची है, इसके बाद बंदोबस्ती भूमि है, साथ ही साथ प्रश्रय प्राप्त रैयतों की सूची है, भू हदबंदी अधिनियम के तहत अर्जित भूमि है, नई नीति के तहत सुयोग्य श्रेणी में अपनी जमीनें खरीदे हैं और चौथा है भू, छठा है भूदान में वितरित की गई जमीनें। तो अब bihar सरकार ने गैरमजरुआ आम और गैरमजरुआ खास इन दोनों को लेकर के जो ऐसी जमीनें हैं उन्हें लेकर के एक बड़ा निर्णय लिया है। और भूमि विशेष सर्वेक्षण के दौरान राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने सामान्य रैयतों के अलावा अलावा जो कई किस्म की अलग जमीनें हैं, यानी कि गैरमजरुआ आम और खास सहित भूदान की जमीनें, इन जमीनों को लेकर के विशेष तौर पे दिशा निर्देश जारी किए हैं। अब इन चीज़ों को लेकर के विभाग की ओर से राज्य के सभी डीएम को रिपोर्ट देने को कहा गया है, जिसमें bihar के जो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह हैं, उन्होंने इस संबंध में सभी जिलाधिकारियों को पत्र लिखा है और कहा है कि आप अपने अपने जिले के भूमि विवरणों की अलग सूची अलग-अलग फॉर्मेट में 31 अक्टूबर 2024 तक उपलब्ध कराएं। इसमें सभी सरकारी कार्यालयों, विभागों को अपनी जमीन का ब्यौरा सर्वे देना होगा, यानी कि वैसे भवन जो कि सरकारी हैं और जमीन पे बने हुए हैं तो उनका भी ब्यौरा मांगा गया है कि आखिर यह कैसी भूमि है और कैसी, किस जगह पर ये सरकारी इमारतें बनी हुई हैं। गैरमजरुआ आम व खास की जमीन का ब्यौरा उपलब्ध कराने की जिम्मेदारी संबंधित सीओ को दी गई है, यानी कि अंचलाधिकारियों की यह जिम्मेदारी होगी कि वह अपने अपने अंचल में जो उनके यहाँ गैरमजरुआ आम और गैरमजरुआ खास भूमि है उसकी जानकारी लेंगे और जो सरकारी रिकॉर्ड में दर्ज भूमि है उसकी जानकारी संबंधित डीएम को देंगे और उसके बाद डीएम जो bihar में भूमि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग है उसके पास भेजेंगे कि हमारे अमुक प्रखंड में, अमुक अंचल में इतनी ज़मीन गैरमजरुआ आम और गैरमजरुआ खास है। तो ऐसे में अगर गैरमजरुआ आम और गैरमजरुआ खास भूमि को लेकर के किसी व्यक्ति ने उस पर अवैध कब्जा जमा रखा है या फिर इन ज़मीनों को लेकर के किसी प्रकार की कोई कानूनी समस्याएं हैं, तो इसका पूरा का पूरा विवरण जिला के अधिकारी के साथ साथ विभाग के पास भी आएगा और उन स्थितियों में गैरमजरुआ आम और गैरमजरुआ खास सहित भूदान में मिले ज़मीनों को लेकर के जो तमाम तरीके के संशय बने हुए हैं कि आखिर उन ज़मीनों का क्या होगा, क्या किसी व्यक्ति ने किसी ज़मीन पर अवैध कब्जा कर रखा है तो कब्जा बरकरार होगा, या फिर उस कब्जे को नियमित करने को लेकर के राज्य सरकार कोई निर्णय लेगी, या फिर उन ज़मीनों को जो इस बार का सर्वेक्षण हो रहा है उसमें अलग सिरे से किसी श्रेणी में डाला जाएगा। तो इन तमाम कवायदों को लेकर के कि आखिर ये जो तमाम चिंताएं हैं कि गैरमजरुआ आम और गैरमजरुआ खास और भूदान आंदोलन में जो ज़मीन है उसका क्या होगा, तो उसको अंतिम रूप देने के लिए अब ये तमाम ब्यौरा तमाम जिलाधिकारियों से मांगा गया है और उस ब्यौरे के आधार पर अब एक सूची तैयार की जाएगी और उसके बाद राज्य सरकार तय करेगी कि गैर मजरुआ आम और गैर मजरुआ खास भूमि में जो ज़मीनें हैं उनके अधि जो अवैध कब्जा है उस पर अंतिम निर्णय क्या लिया जाए। तो अगर ऐसी स्थिति है और अगर किसी के ने भी इन ज़मीनों पर अवैध कब्जा कर रखा है तो उनके लिए एक बड़े चिंता की बात है कि उनकी ज़मीनों पर सरकार एक बड़ा निर्णय ले सकती है।